भूपाल के बेर्सिया में सामाजिक संगठन नाजी के संभाग अध्यक्ष अशोक शुरिवन्षी ने पत्रकारों से चर्चा में कहा कि पिछले गई वर्षों से संचालित छात्र संग्रह आवास यूजना संचालित था इस पर शुरिवन्षी ने गंभीर आरूप लगाते हुए प्रशाशन को आड़े हाथों लिया और कहा कि ये अनुसूचित जाती वर्ग के छात्रों के भविशे से खिलवार किया जा रहा है आए दिन सरकार और प्रशाशन दलितों के हक अधिकार को दवाने की कोशिश में लगे हैं हम पर उनके मनसूबों को काम्याब नहीं होने देंगे अगर हमारी मांग नहीं मानी गई योजना पुना संचालित नहीं की गई तो सौमवार से चात्रों के साथ अनिस्चित कालिन भूख हर्थाल पर बैठेंगे अगर किसी भी चात्र या सामाजी कार्यकरता को खरोच आई भी तो उसकी समस्त जिम्मेदारी प्रशाशन की होगी देखिए निस्चित दोर पर जो सिक्षा का मिजी करान हो रहा है उसको लेकर हम लोग सभी लोग समाज के लोग चिंतित थे और चिंतित भी इसलिए हैं लेकिन प्रसासन और जो राइनितिक द्वेश के चलते हमारी जो आवास की रासी है उसको पोटल के मात्य हम से कहीं फाइलों में उलिया कर इस तरीके इसे बंद कर दिया गया है हमारे चातर पिछले संदिके कहीं चातर रहे गए होड़े चात्र पर अवेदन कर रहे हैं लेकिन आवेदन लग उन पर जाडी नहीं हो रहा हैं प्रसासन और चुक्त पिलकुल भी कि अगर हमारी मांग को सवामबारता के उसको माना नहीं गया तो हम अनिशिक काली भूपर बैठेंगे जिसमें अगर किसी की जानमालिक प्रकार की छती होती है तो उसकी पूरी-पूरी जुम्मेदारी सासन प्रसासन ताइडी की संता में बैठेंगे जन्ति होती है तो हम करता है अनिश्यक काली अनिशन पर बैठेंगे देखती रहिए डीवी भारती समचार नजर हर खबर पर